मेरे चैनल को सब्स्राइब कीज़े और इस बेल के बटन को जरूर दबाईए तभी मेरी लेटेस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुचेगा असलाम अलेकुम आज मैं आपके साथ हर्याली टिक्का बनाऊगी जिसको बनाना बेहद आसान है और आप देख सकते हैं यह कितना सॉफ्ट बनाए कितने अच्छे से गला है और जब आप इसको हरी चुटनी से सर्फ करते हैं तो इसका टेस्ट और भी जादा बढ़ जाता है बहुत ही डिलिशस लगता है और बहुत ही आसानी से बनता है तो आईए हम देख लेते हमें छिक्टन हर्याली टिका बनाने के लिए क्या क्या चाहिए है इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर हाफ के जी बोनलेस च्रिकन लिया वा है हर पीस को एक से डेरिंच के क्यूस में कट करके रखा वा है इसको मैंने अच्छे से वाश करने के बाद दस से पंदर मिनट के लिए एक छणनी पर रख दिया था जिससे कि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए साथ में हम तीन से चार हरी मिर्च लेंगे एक मुटी हरा धनिया लेंगे और जितना हरा धनिया है उसी आधी क्यूंटिटी में हमें पुदीना लेना है यहाँ पर हमें हरी मिर्च, हरे धनी और पुदीने का एक फाइन पेस्ट बना के रख लेना है थोड़ा सा पानी डाल कर यह कुछ मसाले लेंगे इसमें दो टेबिल स्पून भुनावा बेसन लिया है इसकी जगह आप एक टेबिल स्पून कॉन फ्लार भी ले सकते हैं चार टेबिल स्पून एकदम गाड़ा दही लेंगे जिसको अच्छे से बीट कर लेंगे एक टेबिल स्पून नीवू का रस लेंगे हाफ टीस्पून गरम मसाला पौडर और एक टीस्पून कसूरी मेथी लेंगे एक टेबिल स्पून मक्षन लेंगे और एक टेबिल स्पून अद्रक लैसुन का पेस्ट लेंगे ये कुछ पाउडर्ड मसाले और लेंगे इसमें हाफ टीस्पून जीरा पाउडर लेंगे एक टीस्पून चाट मसाला पाउडर, हाफ टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर और एक टीस्पून नमक है जो कि आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी ले सकते हैं हरधनिया, पुदीना और हरी मिर्च का मैंने एक फाइन पेस्ट बना लिया है थोड़ा सा पाने डालकर अब हम इसमें दही डालेंगे और साथी में हमने जो पाउडर मसाली लिए वह हैं वो भी हम इसमें डालेंगे कसूरी मेती और गरम मसाला पाउडर डालेंगे अद्रक और लैसुन का पेस्ट डालेंगे और नीबू का रस्ट डालेंगे साथी में हमने जो बेसन भून का रखव है वो भी हम इसमें डाल देंगे और अब हम इस मिक्स्टर को अच्छे से मिक्स कर देंगे ये देखिए हमने इसको खुब अच्छे से मिक्स करके रख लिया है अब हमें इसमें चिकन डाल देना है और चिकन डाल कर हम इसको बहुत अच्छे से इसमें मिला देंगे इसको मिक्स करने के लिए हम हादों की मदद लेंगे जिससे की सारे जो मसाले हैं हमारे वो चिकन में खुब अच्छे से कोट हो जाएंगे तो हम इसको एक से डिर्मनेट के लिए खुब अच्छे से चिकन में मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसको एक से डिर्र घंटे के लिए मारिनेशन के लिए रखतेंगे आपके पास टाइम है तो आप 3-4 घंटे भी रख सकते हैं हमारा चिकन जो है अच्छो से मैरिनेट हो चुक है अब हम इसको स्क्यूर में लगाएंगे अगर आपके पास स्क्यूर्स नहीं है तो आप इसको डारेक्ट पैन में फ्राइ कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्क्यूर्स में ही यह बनेगा और बाकी के सारे पीसे हम स्क्यूर्स में एक एकर के सेट कर लेंगे और थोड़ा सा मसाला भी हम इसके उपर इस तरह से लगाएंगे ताकि हमारा जो चिकन है खुब अच्छे से मसाले में कोट हो जाए मैं इसको पैन में बना रही हूँ अगर आपको अवन में बनाना है तो इसकी सेटिंग मैं आपको वीडियो के एंड में दे दूँगी तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं अब हम एक पैन में दो टेबी रिस्पून के करीब तेल गरम कर लेंगे और जब तेल हमारा गरम हो जाएगा हम इसमें बटर डाल देंगे अगर आप इसको अवन में बना रहे हैं तो आप बटर जो है मसालों के साथ डाल सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर इसको पैन में बना रही हूँ तो मैं पैन में ही बटर डाल रही हूँ जब हमारा बटर हलका सा मेल्ट हो जाएगा तो हम इसमें एके करके जो हमने चिकन इसकी वर्स में सेट कर रहे है वो रख देंगे बटर को जादा मत जलाईगा और ना ये एक दम से काला पड़ जाएगा एक मिनट के लिए हमें गासी फ्लेम को हाई रखना है और इसको टच नहीं करना है एक मिनट के बाद ही हम इसकी साइट को चेंज करेंगे हम पैन को इस तरह से थोड़ा सा घुमा देंगे ताकि जो तेल और बटर है अच्छे से चिकन के हर पीस में कोट हो जाए करीबन एक मिनट हो गया है तो हम एके करके अपने टिका की साइट को चेंज कर देंगे और अब हमें गासी फ्लेम को लो करके इसको ढखकर पकाना है तो हम इसको ढखकर 10-12 मिनट के लिए कोक करेंगे जब तक हमारा चिकन गल नहीं जाता है बीच में हम इसको एक बार चेक करेंगे कहीं हमारा चिकन जल तो नहीं रहे तो मुझे ये थोड़ा सा ड्राइ लग रहे तो मैं इसमें दो से तीन टेबिल स्पून पानी को छिड़कूंगी एक पर्टिकुलर जगा पर मट डालेगा छिड़क कर डालेगा करीब 10-12 मिनट हो गए हमारे चिकन को पकते वे और क्योंकि चिकन के छोटे छोटे से पीसे से ये बहुत आसानी से गल जाएंगे और अब हमें गास की फ्लेम को हाय कर देना है और तीन से चार मिट के लिए हमें इसी पैन पर अपने चिकन को थोड़ा सा फ्राय कर लेना है इस पर थोड़े से हम ग्रिल मार्क्स टाइब से लियाएंगे उलट उलट कर 3-4 मिट के लिए हमने चिकन को फ्राइ कर लिया है अब हमें इसमें एक एडिशनल स्टेप देना है जिससे कि हमारे चिकन टिका का टेस्ट और भी जादा बढ़ जाएगा हम इसके उपर थोड़ा सा बटर अपलाई करेंगे बटर अपलाई करने से इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है जब हम इसको गैस पर ग्रिल करते हैं तो जो बटर जलता है बहुत अच्छी स्मोकी फ्लेवर देता है इसमें और अब हम इसको डिरेक्ट इस तरह से गैस के उपर रोस्ट कर लेंगे जिससे कि इसमें बटर के साथ जब ये जलेगा तो इसमें बहुत ही अच्छा एक स्मोकी फ्लेवर आएगा और ये जो ग्रिल मांक्स हैं इसको बहुत ही अच्छी स्मोकी खुश्पू देंगे बहुत ही इसका टेस्ट बढ़ जाता है इससे आप इसको ग्रिल करने के लिए इस तरह के ग्रिल नैट का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसको डेर से दो मिनट के लिए उलट पलट कर हर तरफ से ग्रिल कर लें जो कि इसको बहुत ही अच्छा स्मोकी फ्लेवर देगा हमारा हریाली चिकन टिक्तबन करते हैं यह देखिए कितने अच्छे से यह गला है हम इसको हारी चटनी से सर्फ करेंगे आप अपनी पसंद की किसी भी चटनी से इसको सर्फ कर सकते बहुत ही डिलिश्यस है, बहुत टेस्टी है जरूर से इसको एक बार आप ठ्राइ किजगा हमेशा की तरह मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी अगर आपको आज की मीरी ये रेसेपी अच्छी लगिए तो प्लीज इसको लाइक जरूर करिएगा फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर जरूर करिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सबस्ट्राइब नहीं किये तो प्लीज वान टाइम कर ली जगा थैंक यू